आयुर्वेद द्वारा अपनी दवाओं के लिए भ्रामक दावों को लेकर योग गुरु रामदेव और पतंजलि के एमडी बालकृष्ण सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए हैं। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट लगातार सुनवाई कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने साफ कर दिया है कि माफी स्वीकार नहीं की जाएगी और अवमानना की कार्रवाई की जाएगी। यहां तक कहा सुप्रीम कोर्ट ने कि आपने क्या किया है, आपको इस बात का अंदाजा भी नहीं है। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि हम इतने उदार नहीं हैं कि माफी स्वीकार करें। योग गुरु रामदेव और बालकृष्ण को सुप्रीम कोर्ट ने कड़ी फटकार लगाई है। कहा भविष्य में ऐसा नहीं होना चाहिए, हम सुप्रीम कोर्ट से हाथ जोड़कर माफी मांगते हैं, Baba Ramdev ने ये कहा है। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी मुकेश हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मुकेश, और क्या-क्या हुआ अभी कोर्ट में, क्या अपडेट मिल रहा है?
देखिए, ताज़ा अपडेट ये है कि Baba Ramdev और acharya balkrishna दोनों कोर्ट रूम में सबसे आगे खड़े हुए हैं और अभी भी मामले की सुनवाई चल रही है। सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी टिप्पणी की है और कहा है कि आप चाहे जितने भी ऊंचे हों, कानून आपसे ऊपर है, कानून की महिमा सबसे ऊपर है। ये कोर्ट ने बड़ी टिप्पणी की है दोनों की, दोनों के ऊपर। और जो केंद्र की सरकार की तरफ से ये कहा गया है कि जो हुआ वो ठीक नहीं हुआ, ये केंद्र सरकार ने कोर्ट में कहा है। और इसके बाद जो है जो सुप्रीम कोर्ट है उसने कहा कि कोविड का समय सबसे ज़्यादा कठिन था, इस समय इलाज का दावा किया गया, उसको लेकर सरकार ने क्या कार्रवाई की। कोर्ट ने कहा कि जिस तरह से सरकार इस पूरे मामले पर आंख बंद करके बैठी रही, वो जो मामला है वो चौंकाता है कि आखिर सरकार ने अब तक इस पूरे मामले में कोई कार्रवाई नहीं की। जो सुप्रीम कोर्ट है उसने केंद्र सरकार को कहा कि केवल चेतावनी काफ़ी नहीं है, इस पूरे मामले को लेकर चेतावनी देना काफ़ी नहीं है, कानून के हिसाब से केंद्र को इस पूरे मामले पर कार्रवाई करनी चाहिए थी। हम हैरान हैं कि केंद्र ने अपनी आंखें मूंदे रखी। आपको ये बताना होगा कि राज्यों के खिलाफ कार्रवाई क्यों ना हो, ये सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से पूछा है। और जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि उन्होंने योग के लिए बहुत अच्छा काम किया है, यानी कि Baba Ramdev की तारीफ की है कि योग के लिए उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। केंद्र सरकार ने कोर्ट से कुछ समय मांगा है। ताज़ा अपडेट ये कि केंद्र सरकार ने कोर्ट से कुछ समय मांगा है जवाब देने के लिए, जिस पर कोर्ट ने कहा कि हम समय देंगे। तो अभी कुछ टाइम केंद्र सरकार ने रिप्लाई करने के लिए मांगा है, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट है उसने केंद्र सरकार, सरकार से कहा है कि लगातार इस तरह के विज्ञापन आ रहे हैं, भ्रामक विज्ञापन आ रहे हैं, दवाइयाँ लॉन्च कर हो रही हैं बिना किसी कानून के, बिना किसी नियम के, तो आपने इस पर कार्रवाई क्यों नहीं की है। तो इसको लेकर अभी कुछ देर में जो केंद्र सरकार है वो इस पर रिप्लाई फाइल करने वाली है। Baba Ramdev और acharya balkrishna दोनों कोर्ट रूम के अंदर मौजूद हैं और वो पहले ही कह चुके हैं कि बिना शर्त वो हाथ जोड़कर माफ़ी मांगते हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने फिलहाल उनकी माफ़ी स्वीकार नहीं की है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि हम इतने उदार नहीं हैं कि आपको माफ़ी दे दें, आ, क्यों ना आपके खिलाफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई हो। तो अभी कोर्ट में लगातार जो सुनवाई है वो जारी है और केंद्र सरकार ने कुछ टाइम मांगा है रिप्लाई फाइल करने के लिए और सुप्रीम कोर्ट ने वो टाइम दे दिया है। जी।